हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि जब silai machine mein kapde fasane लगे, यहाँ पर दांती के पास कपड़े फंस जाते हैं और वो पीछे भी नहीं खिसकते हैं। जैसे हम सिलाई चलाते हैं तो कपड़ा अपने आप खींचता है, वो खींच नहीं पाता है और यहाँ पर कपड़े फंस जाते हैं, जिसे हमें इस तरह से खींच के निकालना पड़ता है। इसके लिए हमें इसकी दांती को और हमारे ये दाब को, फुट को देखना पड़ेगा कि इसमें कहीं कपड़े तो हमारे नहीं फंस रहे हैं और दांती हमारी घिस तो नहीं गई है या रुखड़ा तो नहीं हो गया है हमारा दांती। जिस तरह से शेप में रहना चाहिए उस तरह से नहीं है, इस तरह से हमें देखना पड़ेगा। और दूसरी बात कि हमारे ये मशीन जो है ये फुल स्पीड वाली है। अगर आपकी फुल स्पीड नहीं भी है तो भी कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके सिंपल मशीन है तो भी आपके यही प्रोसेस काम करने वाले हैं, ये सेम यही चीज़ रहता है उसमें भी। इसलिए आप जिस तरह से मैं इसमें करूँगी, आप सिंपल मशीन में भी आप उसकी सफाई या जो भी बदलने का काम है वो आप कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें ये इसके जो दांत हैं, ये अंदर में दांत दिख रहे हैं, इसके दांती बोलते हैं, तो उसको हमें देखना पड़ेगा। अगर वो घिस गया है तो उसे हमें बदलना होगा। या कभी होता है सितारा वाला जो कपड़ा आता है उससे इसे फंस के और ये ख़राब हो जाते हैं, जिससे कपड़ा यहाँ पर फंसने लगते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले इसके दाब को जो है वो इस तरह से निकाल लेती हूँ। ये स्क्रू ड्राइवर से जैसे हम चाप इसको निकालते हैं, तो ये हमने चाप निकाल के रख लिया है। और अब जो है हमें ये यहाँ पर दो स्क्रू रहता है, इस स्क्रू को निकाल लेती हूँ। आपके चाहे ये मशीन हो या तो आपके दूसरे भी मशीन हो, तो सब में ये सेम चीज़ रहता है, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये हमारा हाई स्पीड वाला मशीन है, पर आपके सिंपल मशीन भी है तो उसमें भी यही होता है, प्रॉब्लम भी यही आती है और फंक्शन जो रहता है, ये डिज़ाइन जो रहती है, सब सेम ही रहता है। तो ये मैंने स्क्रू को निकाल लिया है और अब इसे इस तरह से स्क्रू से, स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से मैंने इसको निकाल के हटा लिया। और ये जो है इसको भी मैं थोड़ा खिसका लेती हूँ ताकि हमारा अंदर का पार्ट अच्छी तरह से दिखे। ये हमने हटा लिया है। और अब ये जो हमारा ये दांत है, इसे हमें देखना है कि ये जब हम ज़्यादा हम चलाते हैं मशीन, ज़्यादा समय तक चलाते चलाते इसकी दांत घिस जाती है या नहीं तो कभी इसके दांत में फंसने लगता है कपड़ा, जो कि यहाँ पर ख़राब हो जाते हैं इसके दांत। तो उसके लिए हमें ये दो स्क्रू ड्राइवर दिए हुए हैं। ये दोनों को हम इस तरह से स्क्रू से मदद से इसको खोल के निकाल लेंगे और इसे हम फिर से नया लाके और वापस इसमें लगा देंगे तो हमारी मशीन अच्छी चलने लगी है, अच्छी चलने लगेगी। तो आपके अगर कपड़े फंस रहे हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ पर हमने जब अभी इसको खोला है तो यहाँ हमें कुछ डस्ट दिख रहा है तो हम उसको अब साफ़ कर ही लेते हैं। जब मैं इसको खोल ली हूँ तो ये तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से आप करें तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले आप इसको दांत को चेक करें और हमारा ये जो दाब है, दाब को भी देख लें कि ये अंदर जो है, अंदर पूरा ये इस तरह से सॉफ्ट होना चाहिए, चिकना होना चाहिए। कभी होता है इस ये रुखड़ा आ जाता है इसमें तो इससे भी कपड़ा फंसने लगता है। तो आपको पहला चीज़ ये दाब को आपको देखना पड़ेगा, दूसरा ये दांती आपको देखना पड़ेगा, दांती कहीं घिस गया है उसके कारण भी बदलना पड़ता है, या नहीं तो दांती जो होता है वो ख़राब हो जाते हैं, रुखड़े हो जाते हैं, जिससे कपड़े फंसने लगते हैं। तो आपको ये दोनों चीज़ देखना होगा। अगर आप ये बदल देंगे, ये ख़राब हो जाए तो आपके कपड़े नहीं फंसेंगे और कपड़े भी जिस स्पीड में जाना चाहिए उस स्पीड में जो है कपड़ा ये खींचेगा। इस तरह से आपकी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो फिर ये इस तरह से फिर हम इसको सेट कर लेंगे। ये यहाँ से इसको फिर मैं लगा लेती हूँ। ये हमने अच्छी तरह से सेट कर लिया और यहाँ पे स्क्रू लगा लिया। अब इसके चाप को भी मैं लगा लूँगी। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का ज़रूर दबा लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।